हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the study 2.5 में। आइए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग current affairs के महत्वपूर्ण 100 प्रश्नों के ऑब्जेक्टिव को बनाते हैं, जो 26 जुलाई से लेकर 25 अगस्त 2022 तक के घटनाक्रम पर आधारित हैं। तो ये लेटेस्ट एक महीने का करंट है, इसमें 100 प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न कवर किए गए हैं। तो आइए हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। आने वाले आपके किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें देखने को मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग इसे शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप सभी चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही में ऑल बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को प्राप्त होता रहे। चलिए हम लोग सीधे पहले प्रश्न पे चलते हैं। पहला प्रश्न है, यूनाइटेड किंगडम में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो यह विक्रम दोराई स्वामी को नियुक्त किया गया है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश मूल की फहमीदा अजीम ने पुलित्जर पुरस्कार 2022 किस श्रेणी के तहत जीती हैं? तो यह इलस्ट्रेटेड रिपोर्टिंग और कमेंट्री के तहत जीती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया है? तो यह तमिलनाडु में किया है। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस का अनावरण किया गया है? तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पुणे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, कौन सा देश यूरोपीय संघ में तेजी से बूढ़ा होने वाला देश बन गया है? तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पुर्तगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष गतिविधियों की निगरानी के लिए भारत की पहली वेधशाला कौन से राज्य में स्थापित की जाएगी? तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उत्तराखंड में। शंघाई सहयोग संगठन के रक्षा मंत्रियों की वार्षिक बैठक किस देश में आयोजित की गई? तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, उज्बेकिस्तान। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने किस ग्रह की नई तस्वीरें खींची है? तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बृहस्पति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम परिवर्तित करके निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा जाएगा? तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, शहीद भगत सिंह के नाम पर। अगला क्वेश्चन है, मंकी पॉक्स रोग के परीक्षण के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित आरटीपीसीआर किट किस कंपनी द्वारा विकसित की गई है? तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत का निम्न में से क्या नाम है? तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, आईएसी विक्रांत। भारतीय कुश्ती टीम भारतीय कुश्ती टीम ने अंडर 20 विश्व चैंपियनशिप में कितने पदक जीते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 16 पदक। अगला है, भारत का पहला थ्री डी प्रिंटिंग कार्निया निम्न में से कौन से शहर में विकसित किया गया है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, हैदराबाद। भारतीय स्टेट बैंक ने कौन से शहर में स्टार्टअप के लिए अपनी पहली शाखा की शुरुआत की है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा 18 अगस्त 2022 से भारत में डीजी यात्रा कार्यक्रम प्रारंभ किया है? तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में स्वतंत्रता दिवस पर कितने आर्द्रभूमि स्थलों को रामसर सूची में शामिल किया गया है? तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 21। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने निम्न में से किस पड़ोसी देश को डोर्नियर मैरीटाइम टोही विमान उपहार स्वरूप भेंट किया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, श्रीलंका। भारत का पहला वरिष्ठ नागरिकों के लिए मैत्री स्टार्टअप किसने लॉन्च किया है? तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, रतन टाटा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा स्माइल 75 पहल शुरू की गई है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम पहल शुरू की गई है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, उत्तराखंड द्वारा। निम्न में से कौन सा भारतीय शहर India international sea food show 2023 की मेजबानी करेगा? तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कोलकाता। स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर किस संगठन द्वारा पृथ्वी से 30 किलोमीटर ऊपर भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को फहराया गया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, स्पेस किड्स इंडिया द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने अगस्त मलाई क्षेत्र को निम्न में से किस राज्य के पांचवें हाथी रिजर्व के रूप में नामित किया है? तो यह तमिलनाडु, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, तमिलनाडु के नाम।
अगला प्रश्न है, हाल ही में फ्रांस ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान सेवेलियर डे ला लीजियन डी कोहिनूर किसे प्रदान किया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, शशि थरूर। तो हाल ही में फ्रांस ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान सेवेलियर डे ला लिली लीजियन डी कोहिनूर शशि थरूर को प्रदान किया है। इसका राइट ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में द्विपक्षीय अभ्यास उदार शक्ति निम्न में से किन देशों के बीच आयोजित किया जा रहा है? तो यह भारतीय वायुसेना और मलेशिया के बीच आयोजित किया जा रहा है। इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केन्या के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कलोंजो मुस्योका को। नेक्स्ट है, निम्न में से अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 12 अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से दो देश चीन और मध्य पूर्वी यूरोप देशों के बीच सहयोग समूह से बाहर हो गए हैं? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लाटविया व एस्टोनिया। नेक्स्ट है, कोलंबिया के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, गुस्तावो पेट्रो को चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह दलाई लामा को सम्मानित किया गया है। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में टू जी एथेनॉल प्लांट राष्ट्र को समर्पित किया है? तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 10 अगस्त। डिफेंस एक्सपो के 12वें संस्करण का आयोजन 18 से 22 अक्टूबर 2022 के मध्य किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बर्मिंघम में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत ने कितने पदक जीतकर भारत तालिका में चौथे स्थान पर है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इकसठ। भारत बर्मिंघम में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कुल इकसठ पदक के साथ चौथे स्थान पर है, इसे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने कितने महीने के लिए, केंद्र सरकार ने कितने महीनों के लिए स्टार्टअप्स और एमएसएमई को 5G test bed मुफ्त में देने की पेशकश की है? तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, छः महीने। अगला प्रश्न है, हाल ही में परवाज मार्केट लिंकेज योजना किस केंद्र शासित प्रदेश द्वारा प्रारंभ की गई है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, जम्मू और कश्मीर के द्वारा। नेक्स्ट है, हाल ही में देश का पहली बार किस राज्य सरकार द्वारा आत्महत्या रोकथाम नीति लाने की घोषणा की गई है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में भारत ने किस देश में नए भारतीय दूतावास का उद्घाटन किया है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, पराग्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीची वन्यजीव अभ्यारण्य जहां एक नई डेमसे फ्लाई प्रजाति दैट इज प्रोटोस्टिक्टा एनामलाई एनामलाइका देखी गई है, यह अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह केरल में स्थित है। इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में एचपीसीएल ने गोबर से संपीड़न अपने पहली बायोगैस परियोजना को कहाँ शुरू किया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सांचौर, राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य की सरकार ने ब्रिटिश उच्चायोग के साथ छात्रवृत्ति समझौता किया है? तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, झारखंड। अगला प्रश्न है, किस आईआईटी संस्था ने चीनी विकल्प जाइलिटोल के उत्पादन के लिए नई विधि का विकास किया है? तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, आईआईटी गुवाहाटी। अगस्त 2022 में भारत के किस नृत्य को यूनेस्को की सूची शामिल करने के लिए नामित किया गया है? तो भारत के किस नृत्य को यूनेस्को की सूची में शामिल करने के लिए नामित किया गया है? तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, गरबा। नेक्स्ट है, किस राज्य में जलापूर्ति में सुधार के लिए भारत ने एडीबी के साथ छियानवे दशमलव तीन मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है, मोक्षधाम योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, किस राज्य ने भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप विकसित करने की घोषणा की है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है, किस देश ने 750 बिलियन डॉलर के जला जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य देखभाल बिल पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, यूएसए। नेक्स्ट है, भारत की किस कंपनी को Asia's best employer brand award से सम्मानित किया गया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, एनटीपीसी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त वर्ष 2022 में भारत में सबसे अधिक एफडीआई के साथ कौन सा देश शीर्ष पर रहा? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिंगापुर। नेक्स्ट है, किस राज्य के राज्यपाल ने कला मन नामक पुस्तक का लोकार्पण किया है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, राजस्थान। अगला है, 8 से 10 जनवरी 2023 में सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इंदौर, मध्य प्रदेश में। तो ध्यान दीजिएगा, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस वर्ष 2023 में मध्य प्रदेश के इंदौर में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने ग्रामीण आजीविका पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है, मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत का पहला निदान नामक पोर्टल किस संस्थान ने लॉन्च किया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, एनसीबी ने। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य हाल ही में हर घर जल प्रमाण प्राप्त करने वाला पहला राज्य बन गया है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गोवा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, राजस्थान। किस राज्य ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, असम। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य का नया जलवायु प्रमुख किसे बनाया गया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, साइमन स्टील को। हाल ही में किस भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रतिष्ठित सदस्य के घर को ब्लू फ्लैग सम्मान मिला है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी। अगला प्रश्न है, किस राज्य द्वारा अम्मा और वात्सल्य योजना का शुभारंभ किया गया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में I I F M 2022 that is India film festival Melbourne 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब निम्न में से किसने जीता है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, रणवीर सिंह। हाल ही में I F FIFA ने किस देश के फुटबॉल महासंघ को निलंबित किया था? नेक्स्ट को ध्यान दीजिएगा, हाल ही में फीफा ने किस देश के फुटबॉलर महासंघ, किस देश के फुटबॉल महासंघ को निलंबित किया था? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, भारत को।
तो हाल ही में फीफा ने भारत को फुटबॉल महासंघ से निलंबित किया था, इसे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगस्त 2022 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, असम। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में किस राज्य ने बाजरा मिशन के तहत अट्ठाईस सौ आठ दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए को मंजूरी प्रदान कर दी है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 16 वर्ग की पहली खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग 2020 किस शहर में आयोजित की जाएगी? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नई दिल्ली। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर निम्न में से किस देश से संबंधित हैं? इनका, इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मैक्सिको। अगला प्रश्न है, किस राज्य में ग्राम रक्षा गार्ड योजना 2022 लागू कर दिया गया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में। पहली बार टाटा स्टील शतरंज में महिलाओं का टूर्नामेंट कहाँ खेला जाएगा? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कोलकाता में। अगस्त 2022 में किन देशों के मध्य अल नहाज अभ्यास 2022 राजस्थान के बीकानेर में संपन्न हुआ? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ओमान और भारत के मध्य। The journey of a nation 75 years of Indian economy नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, संजय बारू के द्वारा। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना को किस राज्य द्वारा मंजूरी प्रदान कर दी गई है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश द्वारा। नेक्स्ट है, किस राज्य ने हाल ही में धर्म स्वतंत्रता विधेयक 2022 पारित किया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। भारतीय स्टेट बैंक ने किस पड़ोसी देश में भारतीय वीजा केंद्र चलाएगा? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बांग्लादेश। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में किस संस्थान, किस संस्था ने virtual space museum spark launch किया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, इसरो ने। एक नया जूनेटिक वायरस लैंग्या हाल ही में किस देश में पाया गया है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चीन में। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में श्रीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उम्मीद मार्केट प्लेस का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मनोज सिन्हा के द्वारा। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में आदिपुरम महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तमिलनाडु। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में अपना ब्रांड एम्बेसडर निम्न में से किसे बनाया है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऋषभ पंत। अगस्त 2022 में भारत ने किस देश के मध्य ऑडियो विजुअल सह प्रोडक्शन संधि को मंजूरी प्रदान कर दी है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में किस राज्य ने नया अनुच्छेद थ्री ए सम्मानित सम्मिलित करने के लिए संविधान संशोधन विधेयक पेश किया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, हाल ही में A I F F that is All India Football Federation footballer of the year किसे नामित किया गया है? इसमें सुनील छेत्री और मनीषा कल्याण को नामित किया गया है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन ए और सी दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में अमेरिका के नए महावाणिज्य दूत के रूप में कार्यभार किसने संभाला है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, माइक हैकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा बुनकरों के लिए नेथना नेतना बीमा योजना की शुरुआत की गई है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तेलंगाना के द्वारा। नेक्स्ट है, जेम्स मारेप को हाल ही में किस देश के नए प्रधानमंत्री बनाया गया है? जेम्स मारेप को हाल ही में किस देश के नए प्रधानमंत्री बनाया गया है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पापुआ न्यूगिनी के। अगला प्रश्न है, किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को नेपाल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मनोज प्रभाकर को। नेक्स्ट है, किस देश के वैज्ञानिकों ने हाल ही में दुनिया का पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इजराइल ने। अगला प्रश्न है, किस देश ने हरे भरे और खुले मैदान वाले स्थल पदांग को अपना पचहत्तरवां राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया है? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिंगापुर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सब्जी की खेती के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चंदौली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक किसे बनाया गया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नल्ला थम्पी कलाई सेल्वी को। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर में कौन बन गए हैं?
तो पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बी प्रणव। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने अपने दनूरी नामक चंद्रयान मिशन को लॉन्च किया है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, दक्षिण कोरिया ने। नेक्स्ट है, किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को वेल्स यूनिवर्सिटी ने डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है? इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सुरेश रैना को। अगला प्रश्न है, भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रानीखेत। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में पंचामृत योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? तो यह उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू की गई, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में गरिमा हजारिका का निधन हो गया है, वह क्या थी? तो गरिमा हजारिका एक शास्त्रीय नृत्यांगना थी, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, गाय के, गाय गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, कर्नाटक। नेक्स्ट है, 27 अगस्त 2022 को भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में निम्न में से किसने शपथ ग्रहण किया? इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, उदय उमेश ललित ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में अमेरिका की सीनेट ने हाल ही में किस देश को नाटो में शामिल होने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ए और बी दोनों, जिसमें स्वीडन और फिनलैंड इन दोनों को अमेरिका ने नाटो में शामिल होने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। नेक्स्ट और लास्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा देश वर्ष 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता कर रहा है? इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, भारत ने। तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आतंकवाद विरोधी समिति का अध्यक्षता भारत कर रहा है। तो फ्रेंड्स, हम लोग 26 जुलाई से 25 अगस्त 2022 तक के करंट के प्रश्न हम लोग टोटल 100 प्रश्नों को कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।